Hello guys, आपका मेरे चैनल Smart Study में स्वागत है आज हम Directed of Education की तरफ से दी जाने वाली Worksheet No.28 करेंगे जो की Class 7 की है और Subject है English ये Worksheet 28 October 2021 की है तो आइए शुरू करते हैं आज की Worksheet Topic Noun A noun is a word that name, a person, place, animal, thing or any ideas क्या कहा जा रहा है कि noun किसे कहते हैं किसी भी प्रसन, place, animal, thing या किसी आइडिय की name को हम क्या कहते हैं mostly देको noun का meaning क्या होता है naming word जिससे भी हम किसी चीज का name बुलाते हैं चाहे वो person हो, place हो, animal हो, thing हो तो उससे हम क्या कहते हैं noun कहते हैं For example, man, tree, ram, book, chair, table, cat, sunita, honesty ये सब क्या है naming word है ये सुनते ही, जैसे कि हमने सुना सुनीता तो हम जानेगे कि किसी girl का नाम है हमने सुना ram, हमने सुना book तो हम ये किसी ना किसी चीज का नाम है और जो कोई भी naming word होता है नाम का word होता है उसे हम क्या कहते हैं noun कहते हैं अब देखते हैं आगे पूट था फोलोइंग नेमिंग वर्ड इन तक और प्ष्ण हमें यह पे दिया गया यह person है place है और अइनिमल्स है तो यहां से भी नाम चूज करना है कि कौन सा क्या है person ऊसी बाद तो आफ वर के ली करेक्ट से स्ब्सक्राइब बोलत दीवियरane act me कर्त सब्सक्राइब है पहले परसों परसन और ऐसे की उसके दा तिर्न वाइब नैक्सji का एा घाइब वोई यह सारे क्या है पर्सन के नेम है जो हमने यहां से चांट कर लिखी है उसके बाद प्लेस का नाम जैसे की पार्क उसके बाद रेड़ फोर्ट हो गया बीच हो गया लंदन हो गया यह सारे क्या है यह प्लेस के नेम है अब देखो थिंक के नेम क्या है जिसे की कॉंप हो गया सो उसके बार अगी Ёहां पर डिये गए जिसे कि लंदन क्या जाएगा यहां पर प् Apollo Committee का ओगर घ्लिशा के रहा मंगी यह रहा एलीफेंड यह नाम लिख दिया है तो आपको करना किस तरह से नोट बूक में है आप उपर इस तरह से कोलम बनाएंगे परसन प्लेस तिंग्स और अनिमल्स के चार कोलम बनाएंगे और उसके नीचे इस तरह से नाम आप लिख देंगे तो यह था आपका फर्स्ट कोशन अब हम करते हैं next क्या हो जाएगा और ब्रेट भी यहां पर नाउन हो जाएगा क्योंकि डॉग और ब्रेट से हम कुछ चीज समझते हैं किसी का नाम है यह नेक्स देखिए plants need water to grow तो plants need water to grow यह क्या हो जाएगगे इं निमिंग यह लिandanAmanger नेक्स देखिए और आपल यहां पर क्या हो जाएगा ऐक नाउन हो जाएगा नेक्स देखिए अनजली वेधा इस नोट बूक वह उतार ने है और जो भी नाउन वर्डिण जो भी वर्ड सो उसको क्या कर देना है अब हम देखते हैं कोशिशन नंबर सी कोशिशन नंबर सी क्या कहा गया है complete the following sentence by using noun यहाँ पर कुछ nouns दिये गए है जिनका use करके हमें sentence को complete करना है तो आईए करते हैं this is all जैसे कि देखिये सबसे पहले क्या आएगा this is my cat तो first पर क्या आजाएगा this is my cat her name is kitty second पर क्या हो जाएगा her name is kitty she lives in my house वो कहां रहती है मेरे साथ हमारे घर में रहती है she loves to drink milk उसे क्या है milk drink करना बहुत जाद आचा लगता है she has a long tail उसके पास क्या है एक long tail है my brother like to play with her मेरा भाई उसके साथ खेलना बहुत पसंद करता है next day कि he jump with her on his bed was के band पर क्या करती है jump लगाती है her presence bring happiness in my life उसकी presence ने क्या क्या है मेरे life में happiness खुशिया ही लाई है तो यहाँ पर इस तरह से दिया गया है अब इस तरह से जो feeling the blanks के साथ साथ में आप क्या कर लेंगे अपनी वक्षिट को complete कर लेंगे तो यह थी आज की वक्षिट वक्षिट को complete करके अपने teacher से चेक करवाईए और प्लीज मेरे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और शेर कीजिए थैंक्यू गाइज